हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक IPO के बारे में। यस, जैसे कि आपने पिछला वाला वीडियो देखा होगा, बहुत सारे IPO अभी जस्ट आने वाले चार से पाँच दिन में हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। और हर एक IPO की बात करें दोस्तों, इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है ग्रे मार्केट प्रीमियम के हिसाब से कि क्या ही बोलूँ। पर दोस्तों, अगर इस IPO के बीच में अगर कोई सबसे ज़्यादा फोकस्ड रहने वाला अगर IPO रहेगा तो दोस्तों वो रहने वाला है Motisons Jewellers का IPO. यस, जैसे कि अभी रिसेंटली हम लोगों ने देखा कि पांच IPO, चार से पांच IPO आए थे। फ्लेयर का IPO था, देन टाटा टेक्नोलॉजी का IPO था, IREDA का IPO था, गंधार ऑयल का IPO था, देन फेडफिना का IPO था। बट इन पांच में पूरा कैमरा किस के ऊपर जाते हुए देखने को मिला था? यस, पूरा कैमरा जो था वो था टाटा टेक्नोलॉजी के ऊपर। सो दोस्तों, टाटा टेक्नोलॉजी के IPO ने तो कितने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, पर दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि टाटा टेक्नोलॉजी का भी रिकॉर्ड यहाँ पे तोड़ सकता है ये IPO. कौन सा? Motisons Jewellers. यस, एकदम खतरनाक IPO हम लोग को ये देखने को मिल रहा है। खतरनाक मतलब इतनी, मतलब क्या बड़ी बात है इसमें। तो दोस्तों इसका अगर हम लोग GMP देखेंगे तो बहुत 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 हायर लेवल का GMP देखने को मिल रहा है। मतलब टाटा टेक की अगर बात करें तो यहाँ पे लिस्टिंग के हिसाब से कितना अनुमान था कि भाई साठ सत्तर मिलेंगे, एंड एक्चुअल में तो ऑलमोस्ट पैसा डबल होते हुए देखने को मिला। वैसे अगर हम लोग यहाँ पे Motisons Jewellers की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे तो पैसा तीन गुना होते हुए देखने को मिल सकता है। यस, इतना खतरनाक GMP चलते हुए देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली ज़बरदस्त पैसा इस IPO में हम लोगों को लोग अप्लाई करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। ठीक है, तो इसी को हम लोग डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। एंड अभी का लेटेस्ट ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है वो भी मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएगी। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले Motisons Jewellers के बारे में थोड़ा जान लेते हैं और ये IPO मिलना क्यों ज़्यादा मुश्किल है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी आप कहोगे कि भाई वैसे तो हर एक IPO मिलता ही नहीं है। हाँ, अभी तो बहुत सारे डीमैट अकाउंट खुल चुके हैं, लोग अब एक एक मतलब आ, किसी को अगर अप्लाई करना होता था पहले तो एक आई मतलब आई एक आईडी से लोग अप्लाई करते थे, अभी तो लोग दस दस आईडी से यहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो भीड़ तो यहाँ पे बहुत बन चुकी है, आप सभी लोगों को पता ही है। ये तो लक का खेले में बहुत बार आप लोगों को बोल चुका हूँ, बहुत सारे लोग नाराज़ होते हैं, हमें IPO मिलता नहीं है। भाई कर ही क्या सकते हैं आप, और मैं भी आपको अप्लाई करना है, किस्मत में होगा तो मिलेगा, नहीं मिला तो क्या ही कर सकते हैं, आगे बढ़ना पड़ेगा। सो अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों इस कंपनी के बारे में तो नाम में ही सब कुछ आ गया भाई, ज्वेलरी से रिलेटेड इसका बिजनेस देखने को मिल रहा है। नाइनटीन नाइन्टी सेवन में कंपनी की शुरुआत हुई थी, गोल्ड से रिलेटेड, डायमंड से रिलेटेड, ठीक है, जो इससे रिलेटेड जो भी ज्वेलरी वाले प्रोडक्ट होते हैं उनमें कंपनी डील करते हुए देखने को मिल जाती है। कंपनी पेरल्स की बात करें, सिल्वर प्लेटिनम की बात करें, मेटल अदर मेटल्स की बात करें, सब कुछ यहाँ पे सेल करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अलग अलग टाइप के आप लोगों को वाइड रेंज के प्रोडक्ट्स आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे। ट्रेडिशनल बात करें, मॉडर्न बात करें, अलग अलग कॉम्बिनेशंस आप लोगों को यहाँ पे ज्वेलरी सेगमेंट में प्रोवाइड किए जाते हैं, जो कि आप वेडिंग से रिलेटेड बात करें, जो स्पेशल ओकेजन में इस्तेमाल यहाँ पे होते हैं, ठीक है, किसी सेलिब्रेशन की अगर बात करें तो उसमें ये सारे प्रोडक्ट आप लोगों को कंपनी प्रोवाइड करते हुए देखने को मिल जाती है। अगर हम लोग बात करें, company offer a wide range of a jewellery product with Three lakh design in gold, diamond and other metals. So हम डेफिनेटली कह सकते हैं कि बहुत सारे वैरायटीज़ देखने को मिल जाते हैं विथ डिफरेंट प्राइजेस। सो इतना तो आप लोगों को पता चल गया कि भाई ज्वेलरी की बात हो रही है, ठीक है, एंड अलग-अलग प्रोडक्ट्स वो ऑफर करेंगे, ठीक है, इससे ज़्यादा आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। फिलहाल अगर हम लोग बात करें कंपनी का जो मेजर फ्लैगशिप स्टोर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है, वो हम लोगों को राजस्थान जयपुर में देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि राजस्थान ये इनका मेन बिजनेस हब है, ऐसी भी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड ओवरऑल अगर हम लोग बात करें ब्रांचेस के हिसाब से, सो 2021 के हिसाब से हम टोटली अगर कहें, ठीक है, तो राजस्थान से रिलेटेड ही हम लोग को ज़्यादा ये फोकस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे इनका कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ क्या है, कि क्यों ये बाकी ज्वेलर से हटकर है। सो उन्होंने बताया कि उनका जो लोकेशन है एकदम ज़बरदस्त लोकेशन देखने को मिल रहा है and diversified product portfolio along with the price range category भी ये प्रोवाइड यहाँ पे करने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। एंड बाकी देखा गया तो इनका एक्सपीरियंस के हिसाब से उन्होंने बात यहाँ पे बोली है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो कंपनी का यहाँ पे जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है वो कैसा है, तो उसको देख लेते हैं, ठीक है। आखिरी वाला डेटा चाहो तो स्किप कर सकते हैं ये वाला, क्योंकि ये केवल तीन महीने का ही डेटा है, ये बाकी बारह बारह महीने के डेटा ये तीनों देखने को मिल रहे हैं, तो डायरेक्टली इससे कंपेयर मत करना, यहाँ पे गलत राह पे जा सकते हो। सो असेट्स देखोगे 275, 300, then 336 करोड़ के असेट्स देखने को मिले, जो कि 348 तक जाते हुए देखने को मिल चुका है। रेवेन्यू की बात करें तो 213 का रेवेन्यू 314 करोड़ हो गया, 366 करोड़ होते हुए देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये तीन महीने का है तो इसको हम लोग कंपेयर यहाँ पे नहीं कर सकते। एंड देन अगर हम लोग पैट की बात करें, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो इसको हटा देते हैं तो आप देख सकते हैं 9 करोड़, ऑलमोस्ट 14 करोड़, ऑलमोस्ट 22 करोड़। सो प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। और नेट वर्थ की भी बात करें 100 करोड़, 115, 137, 142 के आसपास देखने को मिल रहा है। कर्जे की बात करें 140, 150, 164, 166 फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। कर्जा कोई खराब नहीं होता है, प्रोवाइडेड आपका प्रॉफिट भी अच्छा खासा ग्रो करना चाहिए। देन की इंडिकेटर्स की अगर हम लोग बात करें तो पी रेशो आप यहाँ पे देख सकते हो 17.59 टाइम्स का पी देखने को मिल रहा है। मार्केट कैप देखेंगे, यस ये है दोस्तों सबसे बड़ी बात, केवल 500 करोड़ के ऐसा, 550 करोड़, मतलब आ, हम लोगों ने यूजुअली जो भी IPO देखे हैं एटलीस्ट हम लोग स्मॉल कैप तो देख ही लेते हैं, मिड कैप तो ठीक ही है, स्मॉल कैप देख लेते हैं। यस ये एक माइक्रो कैप IPO देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। अभी अभी बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, माइक्रो कैप मतलब ये एसएमई सेगमेंट वाला IPO है, तो दोस्तों नहीं, यही तो मैं बता रहा हूँ, ये एसएमई सेगमेंट वाला IPO नहीं है, ये मेन बोर्ड वाला ही IPO है, ठीक है। मतलब ये एनएससी बीएसई के ऊपर ही लिस्ट होने वाला है, कोई एसएमई प्लेटफॉर्म के ऊपर लिस्ट होने वाला नहीं है। इवन तो आप यहाँ पे देख सकते हो केवल 550 करोड़ का ही मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। सो ये सबसे बड़ा अट्रैक्टिव पॉइंट है। इसलिए मैंने कहा कि इतने छोटे कंपनीज जब मार्केट में आते हैं तो प्रीमियम इनके एकदम हायर लेवल के देखने को मिल जाती है। मतलब आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो कि एसएमई IPO आप लोगों ने देखे होंगे, ठीक है, तो वहाँ पे तो लॉट का खेल चलता है, बट वहाँ का GMP अगर आप चेक करोगे, बाप रे बाप, एकदम खतरनाक रहता है। सो ये ऐसा IPO है दोस्तों जो एसएमई टाइप का, मतलब छोटी कंपनी है, GMP एकदम आग लगा हुआ है, बट एसएमई नहीं है। यस, ये मेन बोर्ड वाला IPO हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसलिए मैंने शुरुआत में कहा कि क्यों इधर ज़बरदस्त तरीके से हम लोग को रिस्पॉन्स देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, उसके पीछे का रीज़न ही यही है।
देन दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे IPO से रिलेटेड डिटेल देख सकते हैं, अठारह तारीख को IPO ओपन होने वाला है, बीस को यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। दस का फेस वैल्यू नजर आ रहा है। प्राइस बैंड भी देखोगे केवल फिफ्टी फिफ्टी फाइव के आसपास देखने को मिल रहा है। ढाई सौ शेयर्स का लॉट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कितना साइज है, डेढ़ सौ करोड़ का IPO देखने को मिल रहा है और पूरा फ्रेश इशू, मतलब कंपनी के पॉकेट में पूरा का पूरा पैसा जाएगा, कोई प्रमोटर अपना हिस्सेदारी यहाँ पे बेचते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। ये भी एक बहुत ही एडवांटेज वाला पॉइंट है, इससे और इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। देन अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो ये देखिए बुक बिल्ड इशू है एंड दो बार देख लीजिए क्या लिखा है, N S C B S C। So जिसको अगर लगता होगा कि भाई ये एसएमई वाला IPO, नहीं नहीं नहीं, ये छोटा कंपनी ज़रूर है बट येस ये मेन बोर्ड IPO है, एनएससी बीएसई के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। रिजर्वेशंस की बात कर ले तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, क्यूआईबी के लिए पचास परसेंट है, then thirty five percent retail and H N I N I S की बात करें तो पंद्रह परसेंट का कोटा रिजर्व करके रखा हुआ है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे एंकर इन्वेस्टर से रिलेटेड चीज़ें बोली हुई है, ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। टाइम टेबल को देख लेते हैं, अठारह तारीख को ओपन, बीस तारीख को क्लोज, इक्कीस तारीख को लिटरली पता चलेगा भाई किसकी किस्मत चमकी है करके। जिसको भी ये IPO अलॉट हो जाएगा भाई वो लिटरली मतलब पार्टी करेगा, <laughs> डांस करेगा, आप जो करना चाहते हो कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अभी मैं GMP के ऊपर आऊँगा तो आप देख सकते हो। जिसको नहीं मिलेगा भाई बाईस तारीख को रिफंड हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाएगा एंड बाईस तारीख को ये अकाउंट में शेयर्स आ जाएंगे एंड छब्बीस तारीख को दैट्स इट, एक और कंपनी शेयर मार्केट में लिस्ट होने यहाँ पे जाएगी। देन दोस्तों बाकी की बात करें तो लॉट साइज़ के हिसाब से तो फॉर्मेलिटी तो आपको पता ही है, सबसे छोटा लॉट जो रहेगा पंद्रह हज़ार के आसपास ही रहता है। तो आप देख सकते हैं तेरह हज़ार सात सौ पचास का लॉट देखने को मिल रहा है। एंड जैसे कि हर किसी को पता है भाई, ये मतलब बोलते हैं ना, जैसे टाटा टेक के वक्त मैंने आपको क्या बोला था कि कितने मिनटों में टाटा टेक का IPO ओवर सब्सक्राइब होगा, ठीक है। तो हम लोगों ने देखा था आई गेस थर्टी सिक्स मिनट में हुआ था, एक बार चेक कर लेना, एग्जैक्टली याद नहीं है, चालीस मिनट थर्टी सिक्स मिनट पकड़ लेना, ये शायद से उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दे, हो सकता है कि आधे घंटे में ही भर जाए करके, ठीक है। ज़बरदस्त रिस्पांस की यहाँ पे एक्सपेक्टेशन होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग बात करें रिटेल कैटेगरी में मैक्सिमम का साइज़ लगाने का कोई सेंस बनेगा ही नहीं क्योंकि ओवर सब्सक्राइब होने ही वाला है। सो अगर कोई जाएगा तो रिटेल कैटेगरी में ही जाएगा, छोटे इसमें तो ठीक ही रहेगा। Then H N I category हम लोग को देखने को मिल जाती है, दो बड़े बड़े कैटेगरी एंड इसमें भी बड़े इसमें अगर आप जाओगे एंड फिर भी यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब रहेगा, नाम अगर आ जाता है तो दो लाख वाले ही एप्लीकेशन आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो प्योर लक के ऊपर ही सारे IPO चलते हुए देखने को मिलेंगे और ये IPO तो एकदम ही धमाकेदार यहाँ पे रहने वाला है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो फिलहाल कंपनी प्रमोटर के पास कितना है, नाइन्टी वन परसेंट की होल्डिंग हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, थोड़ा सा और नीचे आ जाते हैं, मेजर मेजर पॉइंट्स तो मैं यहाँ पे कवर कर चुका हूँ, बट फिर भी अगर हम लोग बात करें कि येस ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पे रह गया था कि भाई IPO क्यों लाना चाहते हो, क्योंकि देखा गया तो फ्रेश इशू है, मतलब हम ज़रूर कह सकते हैं कि कंपनी अपने बिजनेस में इसका इस्तेमाल करेगी पैसे का। सो डेढ़ सौ करोड़ की बात करें तो क्या क्या करने वाले हैं, तो आप देख सकते हो फॉलोइंग ऑब्जेक्टिव्स आर. फर्स्ट अगर हम लोग बात करें रीपेमेंट ऑफ एग्जिस्टिंग बोरोइंग, मतलब कंपनी के ऊपर कुछ कर्जा है वो कुछ यहाँ पे कम करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए फंड चाहिए, वो एक पर्पस है and general corporate purpose. Exam में हम लोग ईटीसी कैसे लिख देते, वैसे ही आखिर का पॉइंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो कुल मिला के अगर हम लोग बात करें दोस्तों, काफ़ी इंप्रेसिव IPO हम लोग को देखने को मिल रहा है। केवल डेढ़ सौ करोड़ का IPO, बहुत छोटी कंपनी है। देन पाँच सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप वाली कंपनी, छोटी कंपनी है, बट फिर भी ये एसएमई वाला IPO नहीं है। एंड अगर हम लोग इसके GMP की बात करें दोस्तों, प्राइस कितना था इसका, अपर प्राइस बैंड 55 था, GMP देखो 105 नज़र आ रहा है। जस्ट इमेजिन 105 110, मतलब अगर मैं यहाँ पे कैलकुलेट कर लूँ GMP एक सौ पाँच डबल ज़ीरो डिवाइड बाय फिफ्टी फाइव, तो दोस्तों 190 का GMP नज़र आ रहा है। यस 190, मतलब 200 ही पकड़ लो, मतलब तीन गुना पैसा होने के पूरे पूरे चांसेस नज़र आ रहे हैं। बताओ कौन नहीं जाएगा इसमें, मतलब समझ रहे हो, जो मार्केट में अभी अभी एंटर किया है, दूध पीछा बच्चा हुआ भी बच्चे को भी समझ में आएगा भाई कि इसमें कितना गजब का यहाँ पे हम लोग को एप्लीकेशंस आते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो यही एक चीज़ है दोस्तों जो कि हम कह सकते हैं। बाकी के भी जो IPO है दोस्तों वो भी कोई एरे गेरे कंपनीज नहीं है, किसी का 40, किसी का 50, किसी का 60, 70% प्रीमियम देखने को मिल रहा है। सो इसमें एक ही बैड न्यूज़ है भाई कि ये सभी IPO एक ही टाइम पे क्लैश हो रहे हैं यहाँ पे। सो डेफिनेटली जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा सेविंग में पड़ा रहेगा वो बहुत ज़्यादा खुश रहेगा, क्योंकि वो एटलीस्ट अप्लाई तो कर पाएगा। बाकियों की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, जिनके पास पूंजी कम है लिटरली उनको काफ़ी मुश्किल यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। क्योंकि मैंने तो जस्ट पाँच दिन में पाँच IPO आने वाले हैं उसका बात किया है, आने वाले समय में तो छः सात आठ ऐसे बहुत सारे IPO देखने को मिलने वाले हैं एंड प्लस बुल रन देखने को मिल रहा है, तो सबके प्रीमियम एकदम टॉप लेवल पे देखने को मिल रहे हैं। सो इसलिए मैंने लास्ट वीडियो में ही कहा था कि भाई पैसों का अरेंजमेंट कुछ तो करके रखना, मैं कोई ये रिकमेंडेशन या फिर ऐसी बात नहीं कह रहा हूँ कि भाई लोन भी ले लो, जस्ट आपको बताने का मकसद ये था कि यस गजब का अपॉर्चुनिटी हम लोग को मार्केट में बनते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।